Hello students, welcome to concept videos on PhysicsonFingertips. Our topic is required excess force to lift a square frame of length L from a liquid surface. देखिए, एक Liquid Surface पर एक जो लेंथ L का फ्रेम रखा है, तो इसको उठाने के लिए कितना हमें फोर्स चाहिए हमें निकालना है। तो देखिए, जो फ्रेम है इसकी जो थिकनेस हम नेग्लिजिबल मानकर चलेंगे, तो इस केस में क्या होगा, जो आउटर जो सरकमफ्रेंस है या फिर लेंथ है, लेंथ एल, इसके कारण हम एक, अ, फ्रेम की एक लेंथ के कारण निकाल लेते हैं, फिर फोर से मल्टीप्लाई कर लेंगे। सो यहाँ पर कितना होगा, T into length L, surface tension के कारण फोर्स, और जो इनर पार्ट है इनर के कारण कितना होगा, सेम टी इंटू एल। तो T into L, T into L, तो एक पार्ट के कारण कितना हो गया, टू टी एल हो गया। अब देखिए एफ रिक्वायर्ड कितना हो जाएगा, देखिए लेंथ एल है, आउटर जो, अ, थिकनेस है या फिर आउटर जो फ्रेम का पार्ट है उसके कारण कितना हो जाएगा, एक लेंथ के कारण टी इंटू एल, जो इनर वाला लेंथ है उसके कारण टी इंटू एल, तो टू टी एल। अब इस तरीके से वन टू थ्री फोर यानी four into two T L, it means eight T L हमें फोर्स का रिक्वायरमेंट होगा।